दोस्तों BCCI के मीटिंग में फिर से बदली भारतीय टीम, रातों रात दो खिलाड़ी पहुंचे अहमदाबाद। तो कौन से वो दो खिलाड़ी हैं जो अहमदाबाद पहुंचेंगे, बताएंगे इस वीडियो में। अगर आप भी हैं भारतीय टीम के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों भारतीय टीम ने अपने स्क्वाड में एक बार फिर से बदलाव कर दिया है। दो ऐसे खिलाड़ियों की एंट्री करी है जो कि भारतीय टीम को पूरी तरह से जीत दिलाने में मददगार साबित हो सकते हैं। अब वो भारतीय टीम को वेस्टइंडीज के खिलाफ मैचेस में जरूर जीत दिलाएंगे। दरअसल दोस्तों भारतीय टीम साउथ अफ्रीका से हारने के बाद पूरी तरह से इस सीरीज को अपने नाम करना चाहती है। वेस्टइंडीज जो कि भारतीय दौरे पर आ रही है, भारतीय टीम कतई नहीं चाहती है कि वेस्टइंडीज को यहां से जीत कर वापस जाने दिया जाए। बता दें इस शेड्यूल का तो वेस्टइंडीज का भारत दौरा जो होने वाला है उसका पहला मुकाबला छह फरवरी को अहमदाबाद में, दूसरा वनडे मुकाबला नौ फरवरी को अहमदाबाद में, तीसरा वनडे मुकाबला बारह फरवरी को अहमदाबाद में खेला जाएगा। टी ट्वेंटी सीरीज की बात करें तो पहला टी ट्वेंटी मुकाबला पंद्रह फरवरी को कोलकाता में, दूसरा टी ट्वेंटी अठारह फरवरी को कोलकाता में और तीसरा भी बीस फरवरी को कोलकाता में। इसके लिए दो नए खिलाड़ियों की Team India में एंट्री हुई है। दोस्तों ऑलराउंडर शाहरुख खान और उनके तमिलनाडु टीममेट R Sai Kishore को वेस्टइंडीज के खिलाफ आगामी छह मैचों के लिए स्टैंड बॉय खिलाड़ी के रूप में भारतीय टीम में शामिल किया गया है। शाहरुख खान और साई किशोर दोनों तमिलनाडु के विजय अभियान में एक बड़ी भूमिका निभा चुके हैं। कोविड नाइन्टीन के दौर को एहतियातन कदम उठाते हुए BCCI ने यह फैसला लिया है। BCCI के एक वरिष्ठ अधिकारी ने समाचार एजेंसी से कहा, हाँ, शाहरुख खान और साई किशोर को वेस्टइंडीज टीम के खिलाफ स्टैंड बाय के तौर पर बुलाया गया है। वह टीम के मुख्य खिलाड़ियों के साथ बायो बबल में प्रवेश करेंगे। सीमित ओवर के सीरीज की शुरुआत छह फरवरी को अहमदाबाद में एक दिवसीय मैच के साथ होगी। इसके साथ बाकी दो एक दिवसीय मैच यहां पर जो होने वाले हैं उसकी आयोजन भी होने वाली है। स्पिनर साई किशोर दूसरी बार Team India के साथ जुड़ने जा रहे हैं। पिछले साल राहुल द्रविड़ के नेतृत्व में श्रीलंका दौरे पर उनको नेट गेंदबाज के तौर पर शामिल किया गया था। शाहरुख खान इस घरेलू सीरीज में कमाल का प्रदर्शन करने के बाद टीम में मुख्य जगह पर बनाने में कामयाब रहे। शाहरुख खान ने कर्नाटक के खिलाफ मुश्ताक अली ट्रॉफी में फाइनल में मुकाबले में आखिरी बॉल पर छक्का लगाकर टीम को एक बार फिर से जीत दिलाई थी। अब वही काम वो भारतीय टीम के लिए भी करने वाले हैं। आपके हिसाब से शाहरुख कितने उपयोगी है, हमें अपनी राय नीचे comment में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।